अशे जनाब एक और प्रॉब्लम जो हमें फेस करने को मिलती है वो ये कि हमारा डेटा बाद वकाद इंबैलन्स दोता है यहने उसमें एक कैटेगरी जो है वो उसकी वैल्यू बहुत ज्यादा है जैसे मज़े प्रेडिक करना है कि किसी बंदे को कैंसर है या नहीं है हुआ हमारा मॉडल हमें ज्ञाधा वैल्यू यू ज्यादा बैल्यूज ज्यादा हो गा बंदे को cancer नहीं है तो 95% लोग तो उसके पास वो आएंगे जिनको cancer नहीं होगा और उसके यह baseline model भी जो है सही काम करेगा जो के ज़रा सा भी intelligent नहीं है लेकिन क्योंकि हमारा data ही ऐसा है कि 95% लोगों को cancer नहीं है वो आखे बन करके भी अगर यह prediction करना शुरू करे तो यह सही होगी जब imbalance data होता है तो हमें देखना पड़ता है कि उसकी precision क्या है, recall क्या है इसको समझने से पहले हमें यह समझना ज़रूरी है कि true positive, true negative, false positive, false negative क्या है तो अगर मैंने कहा कि बंदे को cancer है और actually cancer था भी तो यह true positive है मैंने prediction की के उसको cancer नहीं है यहने मैंने negative prediction की लेकिन उसको cancer था तो यह negative prediction गलत थाबित हो गई तो यह false negative क्या मैंने prediction की के उसको cancer नहीं है यहने मैंने negative prediction की और उसको नहीं था तो यह true negative होगी है मैंने prediction की कि उसको cancer मिसाल के तोर पर cancer नहीं है और मैंने जो prediction की वो गलत सावित हो गया थी यो false negative हो गया तो एक हम positive और negative को किस तरीके नहीं अंदारा लगाएंगे है हमारी prediction अगर मैंने negative prediction की है तो negative आएगा आफर में और true हुई है या false हुई है उसके थाप से तो true positive में prediction मैंने positive की है और वो सही सावित हो गई false positive में prediction मैंने positive की है लेकिन हो गलत सावित हो गई तो कितनी predictions रहती हैं जिसमें true positive values आ रही है कितनी prediction में true negative, कितने में false positive, कितने में false negative उसके बाद हम precision निकालते हैं कि true positive plus false positive denominator में numerator में true positive recall इसी तरीके से हम true positive divided by true positive plus false negative